हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, कई बार अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी कई महिलाओं को बहुत परेशान करती है। अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी का मतलब ये होता है कि बहुत सारे प्रॉब्लम्स तो शरीर के अंदर होते हैं, लेकिन वो काफ़ी छोटे-छोटे होते हैं और वो पकड़ में बिल्कुल भी नहीं आते हैं। जैसे कि महिलाओं के शरीर के अंदर अगर यूट्रस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है या फिर पुरुषों के शरीर के अंदर स्पर्म से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है और वो डायग्नोस नहीं हो पाता है, यानी आपके सारे रिपोर्ट्स भी जांच कराने पे नॉर्मल आते हैं, तो वो अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी में काउंट होते हैं। प्रॉब्लम तो है आपके शरीर के अंदर, तभी आप कंसीव नहीं कर पा रही हैं। कई बार ऐसा होता है फ्रेंड्स कि हम कुछ छोटे-छोटे से तरीकों से अपने इनफर्टिलिटी को बूस्ट कर सकते हैं। आज वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। अगर आपको Pregnancy conceive करने में दिक्कत आ रही है, आपके शरीर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स एक जो पीरियड संबंधित समस्याएं महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा होती है और पीरियड्स हेल्दी होना Pregnancy के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होता है। अगर आपको फ्लो बहुत कम आता है, अगर आपका फ्लो का कलर काफ़ी लाइट होता है, यानी कि जो पीरियड्स होता है उसका कलर काफ़ी ज़्यादा लाइट होता है, तो ये एक समस्या ज़रूर हो सकती है Pregnancy conceive करने में। ऐसी महिलाओं के शरीर में बहुत ही ज़्यादा आयरन की कमी होती है। और दूसरी बात फ्रेंड्स, कैल्शियम भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कंसीव करने के लिए। यूट्रस से संबंधित सभी प्रॉब्लम्स को दूर करता है और साथ ही साथ स्पर्म्स की गुणवत्ता को भी बढ़ाता है। तो फ्रेंड्स, आपको सबसे ज़्यादा आसानी से मिल जाएगा चूना। चूना जिसको पान में डालकर खाया जाता है, और ये जो चूना होता है इसके अंदर सबसे ज़्यादा कैल्शियम होता है, बहुत अधिक कैल्शियम होता है। इसका सेवन करने मात्र से बहुत सारे प्रॉब्लम्स महिलाओं के शरीर के या फिर पुरुषों के शरीर के जो कि कंसीव होने में आपको दिक्कत कर रहे हैं, वो पूर्ण रूप से खत्म हो सकते हैं। जैसे महिलाओं के शरीर के अंदर अगर एंडोमेट्रियोसिस की प्रॉब्लम है, फाइब्रॉइड्स की प्रॉब्लम है, पीसीओडी की प्रॉब्लम है, या फिर कई सारे ऐसे विकार होते हैं जो गर्भधारण होने नहीं देते हैं महिलाओं को, पीरियड का फ्लो ठीक से नहीं जाता है, रुक रुक कर पीरियड्स आता है, यूट्रस में इतनी स्ट्रांगनेस है ही नहीं कि वो कंसीव कर सके। और बात करें पुरुषों की, तो पुरुषों की स्पेशली जो स्पर्म की गुणवत्ता होती है, क्वालिटी होती है, उसका इम्प्रूवमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है कंसीव करने में। तो महिला और पुरुष दोनों ही इस चीज़ को लेना स्टार्ट करिए, लेकिन लेने का तरीका जो होता है फर्टिलिटी बूस्ट करने का, वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है।
सो फ्रेंड्स
डिफरेंट कैसे होता है? स्पेशली आप फर्टिलिटी के पावर को बढ़ाने के लिए इसको यूज़ कर रहे हैं, तो इसको यूज़ करने के लिए आपको बिल्कुल एक चुटकी, जितने बड़ी एक गेहूं के दाने होते हैं बिल्कुल उतना ही बड़ा, या फिर जितना बड़ा एक साबुत दाने का दाना होता है छोटा वाला, एकदम उतना ही बड़ा, उतना ही क्वांटिटी का आपको चूना ले लेना है और डेली आपको नॉर्मल पानी के अंदर मिक्स करके इसको पीना है। ये महिला और पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। आप चाहें तो आप इसको दही के साथ भी ले सकते हैं, अगर दिन में आप दही खाते हैं तो भी आप ले सकते हैं, बट ये दो तरीकों से ही आपको लेना है। और इसको लेने के बाद फ्रेंड्स सिंपली कोई भी आपको ऐसा नहीं है कि आप खाना खाने के बाद ले या खाना खाने के पहले ले, जब आपको सुटेबल लगे तब आप इसको ले सकते हैं।
ये पानी लेने मात्र से आपके शरीर में बहुत सारे प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगे, स्पेशली आपकी फर्टिलिटी बूस्ट हो जाएगी फ्रेंड्स, कंसीव होने में बहुत ज़्यादा ईज हो जाएगा। इसके अलावा कुछ बातों का और ख्याल रखना है, जैसे कि पुरुषों को एप्पल, बीट, कैरेट, इन तीनों चीज़ों को सेम क्वांटिटी में मिलाकर डेली पीना है एक ग्लास। महिलाओं को स्पेशली एक अनार का सेवन डेली करना है, या फिर अनार ऐसे साबुत खा सकती हैं या फिर जूस बना के पी सकती हैं। इन सभी चीज़ों से, होम रेमेडीज से फ्रेंड्स आपके शरीर में जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं वो दूर हो जाएंगे, कंसीव होने में हेल्प मिलेगा। और ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, कई सारे कपल्स को सक्सेसफुली कंसीव भी हुआ है। इसीलिए आप चूना वाटर का सेवन करना स्टार्ट करिए, आज से ही कर सकते हैं। स्पेशली महिलाओं को कहना चाहूँगी कि पीरियड्स के दौरान भी आप इस चूना वाटर का सेवन करिए, because उस समय आपके शरीर में और भी ज़्यादा वीकनेस होता है और, और आपको फ्लो जो है वो अच्छे से जल्दी से क्लियर हो जाएगा। इसके लिए ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट और घरेलू उपाय होता है, इसलिए चूना वाटर आप आज से ही ले सकते हैं। साथ ही साथ ovulation को प्रेडिक्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें। ovulation के कई सारे सिम्टम्स मैंने कई सारे वीडियोस में बताए हैं, जिसके माध्यम से आप बेस्ट दिनों में अपने आप को तैयार करके और संबंध बनाकर प्रेगनेंसी कंसीव कर सकती हैं। तो I really hope ये छोटी सी वीडियो आपके लिए बेहद हेल्पफुल थी। अगर आपको पसंद आई है तो इसे शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिएगा guys. Take care, thanks for watching.